आज मैं आपको दिखाएं जा रहा हूँ तारदो का पूरा एरिया यह पीछे मेरे आप देख सकते हैं तो यह साइड में मेरे मुंबल सेंटर एरिया है देखिए आप साइड मेरे मुंबल सेंटरल है इस्टेशन है आज तारदो का पूरा एरिया आपको वापकिन टूर दिखाते हैं बैक टू बैक अग्जिट गेट अगया तारदो का अगया तारदो गाहां अगया तो यह तारदो का स्टार्टिंग अल एरिया है यह जो आप लोग देख रहे हैं अभी यह तारदो का पूरा मार्किट का एरिया है शाम के टाम भी यह पर पूरी मार्किट लगती है अभी थोड़ा सा कैसा है दुफेर का टाम में इसलिए यह पर रश कम है बट आप अगर शाम में आते हो तो यह पर भरफूर मार्किट लगती है तो जादे रश होता है गाड़ी के ट्राफिक भी बहुत होती है कि अभी मैं यहाँ पर चारा हूँ एक स्नेक्स के दुकान पर स्नेक्स खाने रुकाओं में यापर वड़ा पौ वगएरा मुंबै का सबसे फेमिस डीश है वड़ा पाओ और यहाँ पर मुझे वड़ा पौ दीका तो मैं यहाँ रुब्या खाने के लिए चलिया आगे चलके और भी कुछ हो रहेगा तो एक्सकोर करते हैं पूरा तार्दो का एरिया है यहां मेरा पूरा बच्पन गया है कि बडी बड़ी बन गया अशरो ब पर그램ले यह सब कुछ बीन ने आपर यहां में परेस्स टेखरें आप बाइर का शुच्राइल को कि अब कि अगध fått चैना है कि अभी हम लोग आये हैं मुंबई सेंटर रेलबे स्टेशन यह तारदो से सबसे नजदिक वाला रेलबेटेशन से और यह जंशन भी है मतलब यहां पर गाव की ट्रेन भी शूटती है यहां से और मैं आपको इस इस्टेशन का एक छोटा सा हिस्ट्री बता दू कि इस टेश साथ में स्टेशन का नाम भी चेंज हो गया और साथ में मुंबई के बहुत सारे रिल्वे स्टेशन के भी नाम चेंज हुए मैं आपको आगे चलके दिखा था हूं कि यह देखिए टिकेट निकालने का नया तरीका यहां से आप मुबाइल से स्कैन कर सकते हो और आपका टिकेट अटोमेटिक आ जाएगा चलिए अभी हम लोग फटाफट ट्रेंट पकड़ते हैं हम जा रहे अभी अभी कि एल पिस्टेशन के तरफ जिसका पहले नाम था ए कि यह देखिए मेंने आप से कहा था ना कि यहां से सामने मेरे गाउफी टेंग कर इंए मुबई सेंटल स्टेशन पर और यह है लोकल ट्रेइं का ट्रेक जो स्टेशन है लोकल ट्रेंगा प्रवादेवी स्टेशन प्रवादेवी स्टेशन हमें जद कर दो दो उन्यादा प्रवादेवी स्टेशन अर्वादेवी स्टेशन तर्वादेवी आकिन यह विल्यादे प्रवादेवी दो पाइब झाब मेंट हुआए छूप में आपका जाब हुआं तो परहो जो पने को रुड़ सेटें नहीं। लिर जागना आप हो जागनाए क्हें बढ़ पता हुआनी लिली परुब। झाल झाल